कलर्स के शो शक्ती अस्तित के एहसास की ना ही सिफ टियार पी चार्ट पर सबसे आगे है बलकि शो के बारे में हर जगा हर कोई बात कर रहा है शो ने शोशल ईशू एबाउट किनर को उठाया और साथ ही साथ इतनी ब्रिलियंट अक्टिंग और स्क्रिप्ट ने शो को बहुत बड़ा सक्सेस बना दिया है विबिन डिचेना, रिना कपूर, कामया पंजाबी और अयूब खान की अमेजिंग पॉफॉर्मेस तो है ही लेकि शो की यूएस पी है शो की लीड एक्ट्रेस रुबीना आका सौम्या लेकिन आज हमारे पास से आपकी सौम्या से रिलेटर एक बहुत बड़ा खुलासा एक ऐसा सच जिसे सुनकर आप भी चौक जाईएगा आपकी सौम्या जिसे इस वक्त आपकी सबसे जादा हमदर्दी मिल रही है क्योंकि वो एक किन्नर है जी हाँ यानि कि रुबीना उन्होंने शायद ही सौम्या का किरदार निभाया होता हम आपको बता दे कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि किन्नर के किरदार से रुबीना डर गई थी या उन्हें ये रोल थोड़ा अटपटा लगा दरसल बात कुछ होर ही है रुबीना ने जब इस शो के लिए ओडिशन दिया था तो उन्होंने साथ ही साथ सौर्भी के कैरेक्टर के लिए भी ओडिशन दिया था सौर्भी यानि जो इस शो में सौम्या की बहन का किरदार है उस कैरेक्टर के लिए भी ओडिशन दिया था ये पिक उसी auditions की हैं जब हमने रुबीना से बात की कि अगर वो सुर्भी के रोल के लिए सेलेक्ट हो जाती तो वो क्या करती इस पर रुबीना ने बहुत बिंदास जबाब देते हुए कहा कि क्या होता उस कैरेक्टर भी में अपना पूरा बेस देने की कोशिश करती तो अगर उनने सुर्भी का रोल मिला होता तो वो सुर्भी के रोल को भी एक अलग स्टाइल देती वैल हम तो रुबीना की इस अप्रोच को बहुत ज़ादा अप्रिशियेट करेंगे और उनके आने वाले फ्यूजर परफॉर्मेंस के लिए उनने बेस्ट अफ लग कहते हैं